नमस्कार। कार्यक्रम शाबाश UTTARAKHAND का देखदरो तैं हमर तरफ बटे की। देखदरो शाबाश UTTARAKHAND कार्यक्रम का खातिर आज हम ज्यां छौं जनपद पौड़ी गढ़वाल का कल्जीखाल ब्लॉक का कुंड गांव। और कुंड बटे की दुई ढाई किलोमीटर अगने बढ़द ढाडूखाल। और ढाडूखाल मा एक भैजी को इन जुगत करी च, इन काम कर्युं च, जैते देखिक आप भी बोला शाबाश। तो अब ऊं भैजी का पास चलदों और देखदों कि वह को के के उरयूं च।
UTTARAKHAND राज्य में पशुपालन को बढ़ावा दिया जा रहा है ताकि प्रदेश का युवा इसे आजीविका का जरिया बना सके। राज्य सरकार द्वारा कुक्कुट पालन को उद्योग का दर्जा मिलने के बाद से कई जनपदों में युवा कुक्कुट पालन को अपनाते हुए अपने जीवन को संवार रहे हैं। आज हम आपकी मुलाकात एक ऐसे युवा पशुपालक से कराने जा रहे हैं जिन्होंने अपनी मेहनत के बल पर कुक्कुट पालन के क्षेत्र में कदम बढ़ाए और फिर पीछे मुड़कर नहीं देखा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं पौड़ी गढ़वाल के कल्जीखाल विकासखंड के कुंड गांव निवासी भुवनेश डोबरियाल जी की। दरअसल तीन साल पहले भुवनेश जी ने खुद का काम शुरू करने की ठानी। स्वरोजगार अपनाने की ललक ने उन्हें पशुपालन की ओर आकर्षित किया। बरेली से प्रशिक्षण के बाद उन्होंने बिना विलंब किए कुक्कुट पालन में भाग्य आजमाया।
हम पहुंच गयो ढाडूखाल और ढाडूखाल बड़े की यो च वह जगह जखम गांव कुंड का भुवनेश डोबरियाल जी को एक सुंदर काम कर्युं च। अब वो काम च कुखड़ा पालना काम। और उनकी यखम एक सुंदर बाड़ा भी बणायूं च, सख्त बाड़ा च। त वे मा के के उनको रख्यूं चा कुखड़ों कला और कुछ काम भी होना छी और कख बटु ते प्रेरणा मिल उनसे सब कुछ जानकारी ल्यूला।
हाँ, तीन साल पहले जन कि मैंने आपको बताया कि बैक पेन प्रॉब्लम हो गई थी मेरे और मैंने खुद ते दिया कि मैं जॉब करने लायक नहीं छूँ अब, तो मैं तो खुद अपना काम करना चाहूँ और अपना काम करा जाए जो कम से कम इन्वेस्टमेंट कम से कम खर्च में अच्छो काम करा जाए तो फिर गूगल सर्च मार टॉप टेन बिजनेस जो गाँव में कर सकते और टॉप टेन बिजनेस में ये है कि वहाँ में पोल्ट्री फार्म, गोटरी और काफ़ी बिजनेस है। तो हमें दिया कि इत्तेफाक से वो दिनों कैरी सी आर आई बरेली में एक ट्रेनिंग चली जाए, वो एक शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग ले और वे के बाद मैंने अपना काम स्टार्ट कर रखा। आज लगभग तीन साल होगी।
फरवरी बटे के नवंबर तक मैं कुखड़ा पालता और नवंबर बटे की और फरवरी तक ट्रेडिंग कर, क्योंकि वे टाइम पर यख ज़्यादा ठंड हो जाती और कुखड़ा पालन बड़ी दिक्कत आती। जब जब तक कि खासतौर पर दस दिन चिक्स रहते ना, मोर्टेलिटी बहुत ज़्यादा होती, इसलिए कि हम तो वे टाइम पर ट्रेडिंग करनी पड़ती, जाए कि चौबीस घंटा मतलब बारह महीना हमारा बिजनेस चलू रहा।
भुवनेश भाई, आपका बाड़ा मा कतना प्रकार का कुकड़ा छिन, चिकन का से संबंधित छिन या अंडा देने वाली मुर्गी भी छिन या हर प्रकार का कुकड़ा भी छिन?
जब मैंने बिजनेस स्टार्ट कर था तो मैंने ब्रायलर स्टार्ट कर थे और साढ़े सात सौ एक बैच ले थे और वैसे हम स्टार्ट कर दुई बैच ब्रायलर डल दिन। वे बाद में लेयर फार्म मतलब फ्री रेंज में गए थे, लेकिन फ्री रेंज में काफ़ी लॉस हुआ है क्योंकि हम लोग फ्री रेंज तो प्रमोट कर दो, लेकिन हमारे ब्लॉक में बीओ फैसिलिटी नहीं है। हमारे यहाँ बीओ नहीं है, वेटरनरी ऑफिसर नहीं है, दवाइयाँ नहीं है, वैक्सीन नहीं है, इसलिए उसमें बड़ा रिस्क होता है क्योंकि छः महीने तक उन्हें पालो, उसके बाद वो लेइंग पे आती हैं और लेइंग पे आने के बाद इन केस अगर उस समय कोई मोर्टेलिटी स्टार्ट हो जाए, कोई बीमारी आ जाए, तो यहाँ पे रोकथाम करने वाला कोई नहीं है। इसलिए मुझे फिर वापस अपने फिर ब्रायलर पे ही आना पड़ा, जबकि फ़ायदा हाँ जबकि फ़ायदा लेइंग अगर आप फ्री रेंज में, जैसे मेरे पास बहुत जगह है यहाँ पे, लेकिन संसाधन कमी छिन और सबसे ज़्यादा दिक्कत डॉक्टर नहीं होना और दवाई नहीं होना। और अगर सपोज करो तुम दवाई भी तुम बताना नहीं कि अगर डॉक्टर अगर तुम जाओ भी तो वो एक आना को तैयार नहीं छिन, वो अपनी सीट से उठने को तैयार नहीं है। इसलिए मुझे फिर वापस ब्रायलर पे आना पड़ा और फिलहाल ब्रायलर ब्रायलर फार्मिंग कर रहा हूँ क्योंकि ये पैंतीस दिन पैंतीस से पैंतालीस दिन का लॉट होता है और इसमें ज़्यादा रिस्क नहीं बनस्पत लेइंग फार्मिंग के।
कुक्कुट पालन की शुरुआत डोबरियाल जी ने ब्रॉयलर ब्रीड से की। शुरुआती काम में उन्होंने कई उतार चढ़ाव भी देखे, लेकिन हर चुनौती से पार पाते हुए वह आगे बढ़ते रहे।
आ, जनाब आपन बताया कि साहब यख दवाई की भी दिक्कत हुंद, डॉक्टर भेज भी नहीं आंदा। आ ट्रेनिंग ली के या के बारे में जन कि आपका जो कुकड़ा छिन यो सुरक्षित रहा, यूं पर कोई रोग नहीं लगू, जन पंतनगर भी बार बार इन प्रकार की प्रशिक्षण दिणु रहन, कभी इन कोशिश भी का
एक शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग ली जाए सी आर आई बरेली में, वे के बाद कई बार कोशिश कर बहुत मेल भी करें पंतनगर तो, लेकिन वो और कई बार डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी हमने कोशिश कर कि जब मैं काम स्टार्ट करता है तो मैं एक समाधान ऐप होना चाहिए। पहले एक समाधान ऐप में मैंने एक डाला था कि भाई मैं अपने पहाड़ में कुछ काम करना चाहता हूँ तो मुझे ट्रेनिंग प्रोवाइड कराया जाए जिससे कि मैं छः या सात महीने में पच्चीस से तीस हज़ार रुपये कमा सकूँ।
तब क्यों है तब क्यों है
लेकिन वे वे के बाद आज तक भी केवल पेपरों में चलो आज तक भी कोई ट्रेनिंग प्रोवाइड नहीं कराई गया। और मैं इस दगड़ दगड़ एक दगड़ दगड़ एक गोटरी काम भी करना चाहूँ थे वे मैंने बहुत बार डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी पंतनगर में भी मेल करे थे, UTTARAKHAND wool and development wool and sheep development board director भी एक मेल करे थे। एक बाद उनके भी, उनके भी कोई रिस्पॉन्स नहीं है अभी तक। ये, ये बात भी कम से कम डेढ़ दो साल हो गई। हम लोग बात बहुत करना चाहें कि रिवर्स माइग्रेशन हुआ, हाँ, घर वापसी हुआ, लेकिन वो एक पैथर मतलब ये नहीं करना, काम नहीं करना चाहो। और अगर सपोज को सरकार एक वास्ते कोई ध्यान दिया कि अगर सपोज कोई जेन्युइन काश्तकार है और वो काम करना चाहो तो कम से कम एटलीस्ट अगर और भी कोई फैसिलिटी नहीं हुआ, लेकिन कम से कम ये तो हुआ कि वे ट्रेनिंग प्रोवाइड करे जा।
भुवनेश जी ने बताया कि कई बार प्रयास करने पर उन्हें ना तो सरकारी योजनाओं का लाभ मिल सका और ना ही बेहतर प्रशिक्षण की व्यवस्था हो पाई। ऐसे में उन्होंने खुद के सामर्थ्य से अपने उद्योग की नींव रखी और दूसरे शहरों से संसाधन जुटाए। नौकरी छोड़ व्यवसाय अपनाते वक्त भले ही तीन वर्ष पहले भुवनेश जी दुविधा में थे, लेकिन आज उनकी मेहनत रंग लाने लगी है। आज साल भर का उनका मुनाफा उनकी एक साल की तनख्वाह से कहीं ज्यादा है। उनका कहना है कि अपनी जगह पर काम करने से स्वास्थ्य भी भरपूर ठीक रहता है।
जन आपले बाड़ बनाए तो ये बाड़ बनाने में लागत कतना आई, ककबटी का आ, ये सब जो को कच्चू माल चादर लगाए छिन लोखर छ, ये तमाम चिन चिन ककबटी का अपनी व्यवस्था कई और एक तक कन के पहुंचे।
जी। ये थे बाड़ा बनाने में लगभग तीन लाख का खर्चा है, अप्रॉक्स पौने तीन से तीन लाख रुपये खर्चा है। और ये पूरा मेटल ऋषिकेश बैठा है, कुछ मेटल ऋषिकेश बैठा, कुछ कोटद्वार बैठ लो और बाकी लोकल ये जो एक मिस्त्री ने बनाई। तो फिलहाल तीन लाख रुपये खर्च हुई।
आ, ये कौन अनुदान ककबटी पैसा मिली या सब अपनी किस्म बड़ी लगाए सब कुछ?
सब अपने जेब पर लगी अभी तक, क्योंकि कई दो तीन बार हम अप्लाई भी कर, लेकिन मैक्सिमम टाइम पर ब्लॉक लेवल पर जितना भी वो मिल चालीस हज़ार मिलती मेरे ख्याल से, लेकिन आज तक मिल नहीं है।
हम्म। हाँ, एक हमें जान कि ये से आमदनी ठीक ठाक हो जानी जो आपको निर्णय चाहिए कि साहब यखुन से नौकरी करना नहीं जान, चाहे वो कखी भी छिन, तो यख नौकरी करना नहीं जान, बल्कि अपने घर में रोजगार कर आप जो कुखड़ा पलना को रोजगार करी, ये फायदा सौदा मिल
कुछ हद तक, कुछ हद तक, कुछ हद तक, क्योंकि जब मैंने आपसे बताया कि जब जब नौकरी की है तो एक बाद लगता है कि यार अब तो कुछ नहीं है, लेकिन जब मैंने काम स्टार्ट कर तो अब हाँ वो तो कमांड बैठ गई जी, तो हम नौकरी में वो तो नहीं कमांड था, लेकिन हाँ वो एक आस पास आ गया हम कि लगभग वो तो कमांड बैठ गई चाहिए कि जो तो हम नौकरी में कमाना चाहे।
ना इन छै कि जब नौकरी की बात आंदी कि उद गए ही कमाए बैठ गयो तो भाई शकुन यदि हम दिल्ली और बम्बई जन महानगरों की बात कर वख कह का पचास हजार मिलना छिन और वही कल्पना करल कि हम पचास हजार मिल जाल तो थोड़ा लगल टाइम, लेकिन समझ समझ कि वो भन्ने हो गया भैया खक तो खर्च भी हमार सीमित छिन, साग भुजी गारे पानी बिल नहीं दिनु पर्नु नौ नौ भी पैड़ी जाना छिन, और बिजली भी कम ही आणु बिल है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। जी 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 जी
आजकल सरकार भी लो solar energy solar light solar देनी सब कुछ। तो बढ़िया चाहिए कि नहीं? कि सकुना का पचास हज़ार या का बीस हज़ार बराबर हो नहीं।
ना ना बा- बात तो ठीक आपकी। अगर हम पचास हज़ार कमाना चाहो और वो खर्चा लेकिन खर्चा तो हमारा वही मेंटेन करा ना अभी अभी क्योंकि बच्चा हमारा दिल्ली मेरा बच्चा दिल्ली एनसीआर में पढ़ना चाहिए अभी ना।
हम्म।
तो यख हम कमाना चाहो बच्चों तो पढ़ाना चाहो क्योंकि यख एजुकेशन फैसिलिटी इतना अच्छी नहीं ना। स्कूल इतना नज़दीक नहीं कम से कम दस किलोमीटर सर्कल में कोई स्कूल नहीं जो कि सीबीएसई बोर्ड हुआ।
हाँ।
तो इसलिए ये वास्ते अभी बच्चा दिल्ली एनसीआर में पढ़ना चाहिए और जब बात से कि कमाना का हाँ तीन साल लग गई। वे मतलब जो तो हम कमाना था तीन साल लगिन वे अमाउंट थे वे वे अमाउंट तक पहुँचने में। लेकिन अगर सपोज़ करो मैं कंपेयर करके तीन साल पहले सपोज़ करो मैं चालीस हज़ार रुपये कमाना थे तो अगर आज मैं कंपनी में हूँ तो कम से कम पैंसठ सत्तर हज़ार रुपये कमाना हूँ तो। हाँ फ़ायदा तो चेंज हाँ जैसे जैसे स्वास्थ्य बहुत बढ़िया है।
कुल मिला के फायदा फायदा फायदा। हम्म।
जब जब दिल्ली एनसीआर में तो स्वास्थ्य थोड़ा बिगड़ गई चाहिए जे जे जैसे मैं तो छोड़ना पड़ा आज इन स्वस्थ जाऊँ कोई दिक्कत नहीं। एक टाइम पर चाहे कि हफ़्ते में तीन दिन दवाई खाना पड़ जाए और अब साल में तीन दिन खाना पड़ जाए तो स्वास्थ्य बहुत बढ़िया
ये तो सबसे बड़ी धन आपने मिल गया स्वास्थ्य को है?
जी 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 जी
तो स्वास्थ्य को सबसे बड़ा धन आपने मिल गया। अब हम धन की बात हम फिर करते हैं कि आपको ये जो आ, माल च यो कक कक जाणु च सर गढ़वाल में सुनना माणु काफ़ी जगह जाणु च।
जी। ना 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 ज़्यादा गढ़वाल में ज़्यादा जगह नहीं थी केवल चार पाँच जगह जाना कल, कल ब्लॉक लेवल पर अभी तो ब्लॉक से बाहर नहीं निकल पाया हम। लेकिन ब्लॉक लेवल पर भी अगर हम मेंटेन कर पाऊँ तो बहुत अच्छी बात है। क्योंकि जे फ़ील्ड में चाहिए ये फ़ील्ड में बहुत कंपटीशन है। और ख़ास तौर पर जित जित कहीं बाहर बैठ हरियाणा में बहुत कंपटीशन मिल जाएगा। एक अगर अगर तुम्हारा कॉस्टिंग अगर सपोज़ करो अस्सी रुपये किलो आनी चाहिए तो कभी कभी हरियाणा में चालीस रुपये किलो भी चिकन प्रोवाइड कर देना। और जब चालीस रुपये किलो कर तो तुम तो मेंटेन करना होना तो तुम भी अपन कॉस्टिंग कम करना पड़ेली। और वो बहुत मुश्किल काम से तो गवर्नमेंट से भी चाहिए कि मार्केट एक पॉलिसी बनाई जा कि कम से कम जितने भी कटर्स हैं पौड़ी डिस्ट्रिक्ट में या UTTARAKHAND में वो वहाँ कम से कम उनके लिए ये ज़रूरी कर दिया जाए कि मतलब कम से कम thirty percent, forty percent, ten percent, twenty percent कुछ भी हो कि इतना आपको लोकल फार्मर से ख़रीदना ही ख़रीदना है।
हम्म।
तो तब जाके कुछ इस फ़ील्ड में मतलब जो जितने भी लोग आ रहे हैं उनका कुछ भला हो पाएगा, नहीं तो कंपटीशन इतना ज़्यादा है कि वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा कोई भी नया फार्मर।
आ ठीक बोला छिन आप लेकिन सरकार ये का प्रति सोचनी भी छ कि हाँ जो यखा का लोग छिन यूँ ते एक अच्छू बाज़ार दिए जा और सरकार जो च वर्तमान में आप सुनना वेला जानना वेला कि जन नाज छ हमारे खेत को ना तो वो एक बहुत बड़ो हिस्सा खरीदनी छ।
हम्म,
अब असली तुम ये कौन सरकार इन चाहने छ कि जन छक्कै कुखड़ा हुन बैठिन तो जब छक्कै कुखड़ा हुन बैठ जाल जन आपकी ब्लॉक की बात करदा हम तो वे कौन एक स्थान सतपुली बोले कि भाई यखम ल्यावा कुखड़ा एक बड़े सप्लाई वाला।
हम्म, जी।
उन्हीं हिमालय मटन की बात भी होनी चाहिए तो सरकार ठंडू मट के काम करनी चाहिए।
भुवनेश जी का कहना है कि अगर सरकार काश्तकारों के प्रशिक्षण और योजनाओं के लाभ को जरूरतमंदों तक पहुंचाने के प्रयास को और मजबूती दे तो रिवर्स माइग्रेशन की समस्या से पार पाया जा सकता है। बिना प्रशिक्षण पशुपालन करना बेहद कठिन और जोखिम भरा हो सकता है।
आखिर में हम आपके मुख से जान चलो कि क्या रैबार देला ऊ दगड़े होते कि जो ये क्षेत्र में काम करना चाहला कि उते कन के अग्ने बढ़ पड़लो और ट्रेनिंग शिक्षा ये का बारे में कन छूण चनो कि जो एक ट्रेनिंग चा एक जो ये का बारे जो बड़ी बड़ी बारीक बारीक चीज छिन वो जरूरी सीखण चाहिए या सुधी खोल दिन बाड़ा।
ना बिना ट्रेनिंग तो मेरे ख्याल से काम नहीं स्टार्ट नहीं करना चाहिए कि जब तक तुम तक नॉलेज नहीं चाहिए थोड़ा बहुत मतलब बेसिक नॉलेज तो होनी चाहिए मतलब कहीं भी फील्ड में ना। सपोज करो आप कोई भी काम करना एक बेसिक नॉलेज बहुत ज़रूरी है ना। जब तक बेसिक नॉलेज नहीं चाहिए तब तक आप तो काम स्टार्ट नहीं करना चाहिए। और क्योंकि वैसे अगर सपोज करो कोई दिक्कत आ जाए बीच में तो ये तो आप हैंडल कर सकते हैं, बड़े आराम से हैंडल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप तो कुछ नहीं, आप जीरो से हो तो भगवान भरोसे अगर तुम्हारा लॉट निकल गया तो निकल गया, नहीं तो बहुत नुकसान होना बहुत चांसेस हैं। ये बहुत कच्चू मटेरियल कच्चू माल से अगर सपोज करो अगर एक लॉट में अगर सपोज करो दस एक दिन अगर मोर्टेलिटी हो जाए तो हो सकता नहीं कि बहाल कितना होना ये ये तो कोई बता नहीं सकता, हो सकता दूसरे दिन बाड़ा साफ हो जाए। तो ये एक विषय में ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी है। अगर आप पोल्ट्री फील्ड में आना चाहना चाहो तो सबसे पहले बेसिक ट्रेनिंग तो होनी चाहिए। पहले तो एडवांस ट्रेनिंग हुआ तो बहुत अच्छी बात, नहीं तो कम से कम बेसिक ट्रेनिंग लेके एक बाद अपना काम स्टार्ट करो। और मेरे ख्याल में प्रॉफिट तो छे जब मार्केट पॉलिसी और गवर्नमेंट तो बनाना पड़ेगा। नहीं तो जितने भी पोल्ट्री फार्म खुना जन म्यार जखम म्यार पोल्ट्री फार्म लॉकडाउन पीरियड के बाद कम से कम तीन किलोमीटर सर्कल में पैंतीस पोल्ट्री फार्म खुले, लेकिन अगले साल कितना चल रहा ना कितना बंद हो जाए वो वक्त बता लो।
रस
अगले साल वेट कर अगले साल कितना लोग वापस जाते और कितना लोग अपना फार्म चला सकते हैं। क्योंकि जिस हिसाब से बाहर कंपटीशन में हम लोग थे बड़ा मुश्किल काम है कि अगर सपोज आपकी कॉस्टिंग अस्सी नब्बे रुपये आ रही है तो चालीस रुपये में आप नहीं दे पाएंगे अपने। और चालीस रुपये का मतलब होता है कि एक बर्ड पे आप सौ रुपये लॉस, अगर किसी ने सात सौ बर्ड भी पाल रहे हैं तो एक लॉट पे सत्तर अस्सी हज़ार रुपये एक तो आदमी कमाने के लिए कर रहा है, लेकिन लॉस में बेचेगा तो कितने दिन सर्वाइव कर पाएगा यहाँ।
आज भुवनेश डोबरियाल जी न सिर्फ पौड़ी गढ़वाल बल्कि समूचे प्रदेश में स्वरोजगार अपनाने वालों के लिए एक उत्कृष्ट उदाहरण बनते जा रहे हैं। कुक्कुट पालन कर उन्होंने ये सिद्ध कर दिया है कि पशुपालन के क्षेत्र में अपार संभावनाएं हैं। जरूरत है तो ज्ञान, मेहनत और दृढ़ इच्छा शक्ति की।
तो भुवनेश भाई साहब आपको बहुत सुंदर प्रयास रहे और मैं तो लगदो कि आने वाले वक्त में आप ये क्षेत्र को एक बहुत बड़ो उदाहरण पेश करला और हम बोला शाबाश कि कि आप जना जो लोग आप भैर बड़ी काम करे के छिन और जेकुण आजकल रिवर्स माइग्रेशन बोना छिन, यानी कि अपन क्षेत्र में वापस लौटण, अपन माटी में अपन धरती में अपने खेती कुड़ी पुंगड़ी संभालना कुणी।
तो इतनो सुंदर काम आप भाई भुवनेश डोबरियाल जी करना छिन आपड़ो ये खाल मा। और आशा करना छो कि आज जो लोग ये कार्यक्रम देखना छिन, जो दगड़े ये कार्यक्रम देखना छिन, वो भी सोचना वाला कि हमल भी कुखड़ा पालन, लेकिन ध्यान रखण बल्कि ट्रेनिंग और प्रशिक्षण बहुत जरूरी छ। तो हम बोला शाबाश UTTARAKHAND। नमस्कार।